इस नदी के दाए बाये दो मुक्तिधाम है ये जो मुक्तिधाम सामने दर्शक देख रहे हैं ये ग्राम बूंदड़ा का मुक्तिधाम है इसके बाद में नदी बीच में आती है और उसके उस पार ग्राम बालागाओं का मुक्तिधाम है ये जो बीच में नदी भेह रही है इसके राइट हैंड साइड में जो मुक्तिधाम है ये बालगाओं का मुक्तिधाम है और ये जो लेफ्ट साइड में मुक्तिधाम है ये ग्राम भूंदड़ा का मुक्तिधाम है लेकिन दोनों मुक्तिधाम में विशेशता ये है कि दोनों तरब से नदी में अंतेश्टी करने के बाद में यहाँ नदी तकाने के लिए बराबर रास्ता है और यहाँ जो बूंदड़ा का मुक्तिधाम है इसमें दो शेड बने हुए हैं एक शेड में बाकाइदा अंतेश्टी के लिए लकडी की विवस्ता भी यहाँ पर की गई है यह दोनों मुक्तिधाम हरदा मगरदा रोड पर जब हरदा से मगरदा की ओर जाते हैं तो दाहिने हाथ की ओर ये दोनों मुक्तिधाम आते हैं ये जो रास्ता दर्शक देख रहें ये रास्ता हर्दा से मगर्दा की ओर जाता है काफी कि विवस्तित तरीके से दोनों मुक्तिधाम बनाये गए हैं यह जो बूंदड़ा का मुक्तिधा में इसे ग्राम पंचायत बूंदड़ा के द्वारा बनवाया गया है जो 2022-23 में बनाया गया है स्विक्रत राशी का इसमें वो लेख नहीं है निर्मान एगेंसी सरपंच ग्राम पंचायत बूंदड़ा है और इसमें जो पूटिशन लिखा है वो पठनी है नम आखों से शद्धांडी यन्तिम और अटल सत्य है कि यहां जो भी आता है उसे नम आखों से ही शद्धांडी दी जाती है शांती धाम यह शांती धाम ग्राम पंचयत बाला गाओं की और से यहां दिरबिंत किया गया है कि चारो और यहां पर भीच में किराउंड है चारो कुर्षिय लगाई गई हैं जो अन्तेश्टी के लिए लोग आते हैं वह यहां पर विवस्तित तरीके से बेटसकें इसके लिए यहां पर बाकाइदा कुर्शियों को भी विवस्ते की गई है यह दूसरी ओर का मुक्ति धाम जो की गराम पंचायत बूंदड़ा के दौरा बनाये गया है यह भी हम हमारे दरशकों को बता रहा है ये शान्ती धाम जो कि मुक्ती धाम गराम पंचायद वालगाओं की ओर से बनाया गया है और ये जो सामने देख रहा है ये गराम पंचायद बूंदड़ा की ओर से बनाया गया है